तरबूज गर्मी के मौसम का एक लाजवाब फल है जो अपनी मिठास और स्वाद के लिए जाना जाता है। लेकिन क्या शुगर या मधुमेह के मरीज तरबूज खा सकते हैं या नहीं खा सकते हैं? ये सवाल सारे ही मधुमेह के मरीजों के मन में उठता है, इसलिए आज हम इसी सवाल का जवाब देंगे कि क्या शुगर के मरीज तरबूज खा सकते हैं या नहीं। तो आइए सबसे पहले जान लेते हैं कि साइंस इसके बारे में क्या कहती है, तभी हम जान पाएंगे कि तरबूज के अंदर कितनी मिठास है और कौन-कौन से दूसरे जरूरी अवयव तरबूज के अंदर होते हैं जो शुगर के मरीजों के लिए फायदेमंद भी हो सकते हैं या नुकसानदेह भी हो सकते हैं। तो बने रहे मेरे साथ आखिर तक इस वीडियो में इस सवाल का जवाब जानने के लिए कि हाई ब्लड शुगर के रोगी तरबूज खाएं या ना खाएं। हमें अपने सवाल का जवाब जानने के लिए पहले तरबूज की कंपोजिशन को समझना होगा। तरबूज पानी से भरपूर एक फल है जो प्यास की शिद्दत को फौरन कम कर देता है और इसका स्वाद भी कमाल का होता है। इसमें लगभग 92% पानी होता है। इसके अलावा तरबूज विटामिन ए, विटामिन सी और लाइकोपीन का भी एक बहुत ही अच्छा स्रोत है। जो लाल रंग है वो लाइकोपीन के कारण होता है। इस वीडियो का सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यह है कि किसी भी फल को शुगर के मरीज खा सकते हैं या नहीं खा सकते हैं, यह इस बात पर निर्भर करता है कि उस फल का ग्लाइसेमिक इंडेक्स और ग्लाइसेमिक लोड कितना होता है। अगर किसी भी फल का ग्लाइसेमिक इंडेक्स या ग्लाइसेमिक लोड ज्यादा होता है तो ऐसे फल शुगर के मरीजों के लिए अच्छे नहीं माने जाते हैं, क्योंकि उनके खाने से ब्लड शुगर का लेवल बहुत तेजी से बढ़ता है। आपको एक एग्जांपल से समझाता हूं। मान लो किसी फल का या भोजन का ग्लाइसेमिक इंडेक्स 100 है, हालांकि 100 ग्लाइसेमिक इंडेक्स सिर्फ ग्लूकोज पाउडर का होता है, तो इसका मतलब होगा कि उस फल या भोजन के अंदर जितना भी ग्लूकोज मौजूद है उसका 100% ग्लूकोज 2 घंटे के अंदर ही आंतों से एब्जॉर्ब होकर आपके खून में मिल जाएगा और ब्लड शुगर को बढ़ा देगा। इसलिए हमें पहले जानना होगा कि तरबूज का ग्लाइसेमिक इंडेक्स कितना होता है। अब परेशानी की बात यह है कि तरबूज का ग्लाइसेमिक इंडेक्स होता है लगभग 72, जो बहुत ज्यादा है। इसका मतलब यह हुआ कि तरबूज खाने से किसी भी शुगर के मरीज का ब्लड शुगर लेवल तेजी से बढ़ जाएगा, यानी जितना भी ग्लूकोज तरबूज के अंदर है उसका 72% ग्लूकोज खून के अंदर तेजी से मिल जाएगा।
और ब्लड शुगर के लेवल को एकदम से बढ़ा देगा। तो क्या शुगर के मरीज तरबूज बिल्कुल भी नहीं खा सकते हैं? नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। उसके लिए आपको पहले समझना होगा तरबूज के ग्लाइसेमिक लोड के बारे में भी, तभी आपको इस सवाल का सही जवाब मिल पाएगा कि शुगर के मरीज तरबूज खा सकते हैं या नहीं खा सकते हैं। तो आइए जानते हैं तरबूज के ग्लाइसेमिक लोड के बारे में। ग्लाइसेमिक लोड का मतलब होता है कि किसी भी भोजन या फल की एक सर्विंग के अंदर कितने ग्राम ग्लूकोज या शुगर मौजूद है। तो जितनी मात्रा उस फल के अंदर मौजूद है, जब ग्लूकोज या शुगर की इस मात्रा को उस फल के ग्लाइसेमिक इंडेक्स से मल्टीप्लाई यानी गुणा करके 100 से भाग दिया जाता है, तो जो भी रिजल्ट मिलता है वो उस फल का या भोजन का ग्लाइसेमिक लोड कहलाता है। पॉइंट करने वाली बात यह है कि अगर किसी फल का ग्लाइसेमिक लोड 10 से कम है तो वो शुगर के मरीजों के लिए सुरक्षित माना जाता है। तो आइए ग्लाइसेमिक लोड जानते हैं कि भाई तरबूज का कितना होता है। तरबूज की एक कटोरी में या ये मान लें कि 100 ग्राम की एक सर्विंग में करीब 8.5 ग्राम ग्लूकोज होता है। इस हिसाब से तरबूज का ग्लाइसेमिक लोड होगा 72, जो इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स है, इंटू 8.5 डिवाइडेड बाय 100 यानी कि 6.1। अब क्योंकि तरबूज का ग्लाइसेमिक लोड 10 से कम है तो इसका मतलब ये हुआ कि शुगर के मरीज तरबूज खा सकते हैं, लेकिन लेकिन कम और सीमित मात्रा में। अगर ज्यादा मात्रा में शुगर के मरीज तरबूज का सेवन करते हैं तो ये ब्लड शुगर को बढ़ा देगा, इसलिए आप थोड़ी मात्रा में रोजाना भी तरबूज का सेवन कर सकते हैं बिना आपकी ब्लड शुगर को इंपैक्ट किए। अब अगला सवाल ये उठता है कि शुगर के मरीज एक दिन में कितना तरबूज खा सकते हैं। यह इस बात पर निर्भर करता है कि आपका शुगर लेवल और आपकी शुगर कंट्रोल्ड है या अनकंट्रोल्ड है। अगर शुगर लेवल ज्यादा है, अनकंट्रोल्ड है, तो आपको अपने डॉक्टर की सलाह के बगैर कोई भी मीठा फल नहीं खाना चाहिए और ना ही तरबूज खाना चाहिए। लेकिन अगर आपका ब्लड शुगर कंट्रोल्ड है, चाहे वो दवाइयों से ही कंट्रोल्ड है, तो आप तरबूज की एक से दो छोटी कटोरी एक दिन में एक से दो बार में खा सकते हैं, यानी करीब 100 से 200 ग्राम तरबूज एक दिन में खाया जा सकता है। इसको दो सर्विंग में बांट कर खाएं तो ज्यादा अच्छा रहेगा। एक और आपके लिए सलाह है कि जब भी आप तरबूज खाएं, खाली पेट ही खाएं। सबसे अच्छा है कि सुबह के समय ही तरबूज खाया जाए और अपनी रेगुलर दवाइयां लेना ना भूलें। दूसरी बात और ध्यान रखें कि जिस दिन आप ऐसा कोई भी मीठा फल खाएं, तरबूज खाएं या कोई और मीठा फल खाएं, तो उस दिन किसी दूसरे भोजन की मात्रा जिसमें कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, जैसे रोटी, चावल या इस तरह की चीजें होती हैं, उसकी थोड़ी मात्रा कम कर दें। इससे आपका शुगर लेवल बैलेंस रहेगा, कंट्रोल रहेगा अगर आप कोई मीठा फल भी खा लेते हैं। तो मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और ये जानकारी आपके काम आएगी। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और दोस्तों को शेयर भी करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और बेल आइकन का बटन भी दबा लें सो that इस तरह के हेल्थ इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको मिलते रहें। Thank you, धन्यवाद।